Hello guys, once again I welcome you all, and in this video lesson we will discuss here present continuous tense। और जब हम present continuous tense के बारे में बात करेंगे तो इनसे रिलेटेड हम कुछ एक रूल्स देखेंगे, जहां पर आप देखोगे कि कुछ एक ऐसी एडवर्ब्स होती हैं जैसे ऑलवेज है, रेगुलरली है, कॉन्स्टेंटली है, इनके बावजूद भी present continuous tense है वो लग सकता है। तो इस प्रकार के रूल्स के लिए आप इस video को अंत तक देखें, अंत तक जरूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का video lesson. Present continuous tense, इसी को हम रियल प्रेजेंट कहते हैं। कारण क्या है देखिएगा, यहां ये जो टाइम है वो आपका बीत गया और ये आने वाला टाइम है, फ्यूचर है, और यहां पर अब अपने खड़े हैं। जैसे मैं अभी जहां पर खड़ा हूं, मैं video बना रहा हूं, तो अभी अपने इस समय के बारे में बात कर रहे हैं ना, अभी आप कहां पर हो, आप इस video को देख रहे हो। तो यहां पर जहां हम खड़े हैं इसकी अगर हम बात करें तो यहां ये बात हो रही है राइट now की, अभी की, यानी राइट now means अभी अभी की। और अभी अभी हम क्या कर रहे हैं, मैं पढ़ा रहा हूं, आप यहाँ पे video देख रहे हो, तो ये सारी चीजें जो हो रही हैं हमारे साथ में वो अभी हो रही हैं, इसीलिए इस टेंस को रियल प्रेजेंट भी बोला जाता है। क्या होता है इसके अंदर, इसके अंदर is, are और एम को काम में लिया जाता है ऑक्सिलियरी के रूप में, और जो मेन वर्ब होती है इसके साथ में इसकी जो फर्स्ट फॉर्म है इसके साथ में ऐड कर दिया जाता है I N G. इतना सा काम करना है हमें। अब ये इज किसके साथ में लगेगा, अगर हमारा सब्जेक्ट है वो कोई सिंगुलर नाउन हो या फिर कोई अनकाउंटेबल नाउन हो या फिर कोई भी कोई प्रोनाउन जैसे ही, सी, इट, यानी कोई थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन हो, then we will use is in present continuous tense. Are कब काम में लेंगे हम, अगर हमारा जो सब्जेक्ट है वो प्लूरल नाउन के रूप में हो या फिर प्रोनाउन के रूप में हमारे पास में you, we या दे ये आ जाएं, तो इनके साथ में हम आर काम में लेने वाले हैं।
एम सीधी सी बात है, आई के साथ में एम को काम में लेंगे। अगर ये ये सब्जेक्ट हो तो इन ऑक्सिलियरी वर्ब को काम में लेना है। रियल प्रेजेंट इसको क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये अभी के बारे में बात करता है, इसलिए इसको रियल प्रेजेंट कहा जाता है। अब हम इनसे रिलेटेड कुछ एक रूल्स देख लेते हैं कि कहां कहां पर इसका यूज होता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ एक यूसेस के बारे में। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं पहले ही पहले यूसेस के बारे में। The very first use of it, to express an action. कोई भी ऐसी एक्शन को एक्सप्रेस करने के लिए that is going on at the time of speaking, जो बोलने के वक्त जारी हो, ऐसी एक्शन को हम जब भी शो करते हैं तब present continuous tense को काम में लेते हैं। इनके साथ में आपको जैसे ये वर्ड है, Now है, at this time है, at this moment है, ये सब आपको मिल सकते हैं। जैसे कि मैं अभी क्या कर रहा हूँ, I am teaching, तुम क्या कर रहे हो, you are watching the video. तो आप अभी जो कर रहे हो, मैं अभी जो कर रहा हूं, वो चीज बोलने के वक्त ही तो जारी है, अभी ये चीज हो ही रही है ना। तो अब जो चीज हो रही है उसके साथ में हम प्रेजेंट कंटिन्यूस ही तो लगा रहे हैं। I am teaching, I am teaching. तो यहां पे I am teaching का मतलब कि यहां पर एम और टीचिंग, टीच के साथ में हमने I N G जो फॉर्म है वो और ऐड कर दी। तो यहां पर देखिएगा, you are watching L N English channel right now, अभी तुम English right L N English channel है वो देख रहे हो। तो ये काम भी तो अब बोलने के वक्त ही जारी है ना। तो बोलने के वक्त जो भी काम होगा at the time of speaking, उसके साथ में अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस को काम में लेंगे। दूसरा यूज क्या है, टू एक्सप्रेस एन एक्शन। कोई भी ऐसी एक्शन को एक्सप्रेस करने के लिए that is under process, जो कि अभी चल रही है, और which is for a specific duration, जो कि एक स्पेसिफिक ड्यूरेशन के लिए है। जैसे कि वो जरूरी नहीं कि अभी चल रही हो, लेकिन वो इन दिनों के अंदर चल रही है। जैसे कि मैं एक बुक पढ़ रहा हूं, तो वो चीज़ रोजाना हो सकता है कि मैं रोजाना उसके पंद्रह पेजेस को पढ़ता हूं और फिर अगले दिन पंद्रह पेजेस को पढ़ता हूं, और उसके जो चार सौ पाँच सौ पेज हैं उनको उस दस दिन के एक पीरियड के अंदर मैं उसको कवर कर लेता हूं। तो वो बोलने के वक्त तो जारी नहीं है, लेकिन उस ड्यूरेशन में तो वो चीज़ जारी है ना। एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, इस ड्यूरेशन के अंदर वो चीज़ जारी है। तो ऐसी चीज़ों के साथ में भी अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में लेने वाले हैं। जैसे यहाँ पे है, he is writing a book in these days, इन दिनों के अंदर वो एक बुक लिख रहा है। तो इस सेंटेंस के अंदर आपको क्या नजर आ रहा है कि इन दिनों के अंदर वो लिख रहा है। हो सकता है आज वो केवल पांच ही पेजेस को लिख पाए, अगले दिन फिर वो सात पेजेस को लिख लेता है, फिर अगले दिन कुछ एक और पेजेस को लिख लेता है। इस प्रकार वो जो ड्यूरेशन है उस ड्यूरेशन के अंदर वो एक बुक लिख रहा है, तो वो प्रोसेस जारी है, अंडर प्रोसेस है, लेकिन वो एक स्पेसिफिक ड्यूरेशन के लिए है। तो इसके साथ में अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में लेंगे। यहां पे देखिएगा, जैसे हमारा सब्जेक्ट ही है तो is writing. जो नेक्स्ट रूल है वो है फॉर ए टेम्पररी एक्शन। कोई भी ऐसी एक्शन जो टेम्परेरी हो, परमानेंट नहीं हो, टेम्परेरी हो, अस्थायी हो, उसके साथ में भी अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में लेंगे। इससे पीछे वाले video के अंदर जहां पर अपने सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में बात कर रहे थे, वहां पर भी मैंने इसके बारे में बात की थी कि जहां पर आप परमानेंट एक्शन का जिक्र करोगे वहां सिंपल प्रेजेंट को काम में लेंगे, और जहां भी आप टेम्परेरी एक्शन का जिक्र करोगे वहां पे प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में लेंगे। अब कईयों की ये बात समझ में नहीं आई होगी कि ये टेम्परेरी एक्शन क्या होता है। देखिए, मैं यहां रहता हूं, जिस प्लेस पे अपने रहते हैं, जिस नेटिव प्लेस पे अपने रहते हैं, वहां हम रहते हैं, वो हमारा परमानेंट प्लेस है। और मैं किसी एक दो दिन के लिए या महीने भर के लिए किसी दूसरी जगह पर चला जाऊं तो वहां पर भी तो मैं रहूंगा, लेकिन वो टेम्परेरी है, वो अस्थाई है। तो अस्थाई जो चीज है ना, उसके साथ में प्रेजेंट कंटिन्यूस आएगा। और जहां स्थायी रूप से आप रहते हो, परमानेंट रूप से आप रहते हो, वहां पर उसके साथ में कोई भी ऐसी एक्शन जो परमानेंट हो रही है उसके साथ में प्रेजेंट सिंपल आएगा, और जो टेम्परेरी होती है उसके साथ में प्रेजेंट कंटिन्यूस आएगा। यहां पर देखिएगा, जैसे he is staying at a hotel, वो एक होटल में रुका हुआ है, तो यहां पर वो थोड़ी देर के लिए रुका हुआ है या महीने भर के लिए रुका हुआ है, जबकि इसका जो परमानेंट प्लेस है या जो नेटिव प्लेस है वो कहीं और है। तो यहां पर जब होटल की बात आई तो इसके साथ में अपने ने देखिए यहां पर he is staying. और अगर मैं यही बात यूं कहता, जैसे कि लास्ट video के अंदर अपने बात कर रहे थे कि I live at Murthal. अब इस सेंटेंस के अंदर यहां पे क्या है, यहां पे ये परमानेंट प्लेस है इसका, और जहां परमानेंट प्लेस के बारे में बात होगी उसके साथ में हम सिंपल प्रेजेंट, यहां देखिए I live, आई है, इसके साथ में आपने बेस फॉर्म रख दी, और जहां पे आप टेम्परेरी की बात करोगे यानी थोड़ी देर के लिए बात करोगे, यानी अस्थायी रूप से अगर आप किसी चीज के बारे में बात करोगे तो उनके साथ में प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में आने वाला है। I think you got it.
So move to the next rule, repeated action. और उसके साथ में भी मैंने लिख रखा है यहां पे नेगेटिव। इसका क्या मतलब है देखिएगा, कोई भी चीज जिसको अपने बार बार करते हैं और बार बार करने के बाद में जब स्पीकर बोलता है, अगर वो उसके प्रति एंगर शो कर रहा हो या इरिटेशन शो कर रहा हो, तो ऑलवेज है, रेगुलरली है, इन सब एडवर्ब के बावजूद भी उसके साथ में कंटिन्यूस एस्पेक्ट आ सकता है। कैसे आ सकता है? जैसे मैं यूं कहूं, why are you begging all time, हमेशा तुम भीख क्यों मांगते रहते हो। मतलब ये चीज रिपीटेडली ये कर रहा है, जो भी इसका सब्जेक्ट है वो ये जो है वो इस एक्शन को कर रहा है और ये नेगेटिव है। कोई भी नेगेटिव काम जो आप करते हो अगर वो रिपीटेडली हो रहा है तो उसके साथ में अपने कंटिन्यूस एस्पेक्ट लगा सकते हैं। यहां पर जो स्पीकर है वो इसके प्रति अपना इरिटेशन या फिर एंगर है वो शो कर रहा है। जैसे मैं यूं कह सकता हूं कि एक बार अगर किसी को चुप रहने के लिए कहा, वो अगर चुप रह जाता है ठीक है, बार बार कहने के बावजूद अगर वो शोर कर रहा है तो अपने कह सकते हैं they are always making a noise, वो हमेशा शोर करते रहते हैं। तो they are always making, they are always making, तो यहां पे ऑलवेज है, उसके बावजूद आप दे के साथ में आप आर लगा रहे हो और जो मेन वर्ब है उसके साथ में आप I N G भी ऐड कर रहे हो। इसका मतलब आप प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में ले रहे हो। जब रिपीटेड एक्शन की बात की जाए in the negative sense, then we can use present continuous tense. I think you got it. So move to the next rule, to describe changes taking place. कोई भी ऐसा चेंज जो कि अभी इन दिनों के अंदर चल रहा हो या फिर जो ट्रेंड में हो, ट्रेंड का मतलब जो अभी चल रहा हो, जैसे कि इन दिनों के अंदर जो पेट्रोल है या फिर जो डीजल है उसके जो प्राइसेस हैं वो इंक्रीजिंग हो रहे हैं डे बाय डे, जो घरेलू खर्चे हैं वो बढ़ते जा रहे हैं डे बाय डे। तो ये चीजें एक दिन के अंदर नहीं हो रही है, ये चीजें जो ट्रेंड में चल रही है ना उनके साथ में हम प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में लेंगे। सब चीजें बड़ी बड़ी नहीं रही हैं, यहाँ पे कुछ एक चीजें कम भी हो रही हैं। Gold rates are dropping constantly, gold rates हैं वो धीरे धीरे नीचे आ रहा है, डाउन आ रहा है। इसका मतलब ये कोई एक टाइम की प्रोसेस नहीं है कि यहाँ गोल्ड यहाँ पे था और एक दिन के अंदर ही वो यहां से यहां पर आ गया, नहीं, वो थोड़ा पहले डाउन हुआ फिर उसके बाद में डाउन हुआ। ये चीजें कॉन्स्टेंटली जब चल रही हो, ट्रेंड में जब आ जाए इस प्रकार की चीज, तो उसके साथ में अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में लेने वाले हैं। इसके अलावा एक और चीज बचती है कि जहां पर भी अपने जिक्र करेंगे कोई ऐसी चीज का जो नियर फ्यूचर के अंदर कोई भी एक्शन होने वाली है, हमारा इंटेंशन है ऐसा नियर फ्यूचर के अंदर जो प्लान्ड है, तो उसके साथ में भी अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस काम में ले सकते हैं। जैसे कि मैं यहां पर बात करूं कि I am going to buy a bike, इसका मतलब मैं अभी तो बाइक नहीं लेने जा रहा हूं, मेरा फ्यूचर के अंदर प्लान है कि मैं एक बाइक खरीदने जा रहा हूं। तो यहां पे मैंने लिख दिया I gonna to buy a bike, I gonna buy a bike, मैं एक बाइक लेने जा रहा हूं। इसका मतलब ये मेरा फ्यूचर का प्लान है, इंटेंशन है। I gonna to open a new studio, मैं एक नया स्टूडियो खोलने जा रहा हूं। ये फ्यूचर का प्लान हो सकता है, जो भी फ्यूचर का प्लान हो, जैसा हम फ्यूचर के लिए इंटेंशन रखते हैं, इरादा रखते हैं, अगर उससे रिलेटेड किसी भी चीज का अगर हमें जिक्र करना हो तो उसके साथ में हम am going, are going, is going लगा सकते हैं और वहां पे वो वर्ब रख सकते हैं जो करने का हमारा इंटेंशन है। तो इस प्रकार हम किसी फ्यूचर को भी, अगर फ्यूचर का जो प्लान है उसको भी डिस्क्राइब कर सकते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस के जरिए। तो ये सब इसके यूसेज थे। यहां पर एक चीज बड़ी क्लियर है, छोटी छोटी चीजें हैं, अगर हमें ये चीजें क्लियर हो जाएं तो प्रेजेंट कंटिन्यूस के अंदर कहीं दिक्कत नहीं रहने वाली है। एक तो कोई भी action going on at the time of speaking, कोई भी एक्शन जो कि बोलने के वक्त जारी हो उसके साथ में अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस लगाएंगे। कोई भी एक्शन जो अंडर प्रोसेस हो उसके साथ में भी अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस लगाएंगे। हो सकता है वो एक स्पेसिफिक ड्यूरेशन के लिए हो, उसके साथ में प्रेजेंट कंटिन्यूस लगाना है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो रिपीटेड एक्शन होती हैं उनके साथ में नेगेटिव सेंस के अंदर लगाएंगे। जो चीज़ें ट्रेंड में चल रही हैं उनके साथ में लगाएंगे। अपने फ्यूचर का कोई जो प्लान है उसके साथ में अगर इंटेंशन के रूप में वो शो हो रहा है तो उसके साथ में लगा देना है प्रेजेंट कंटिन्यूस। ये सारे यूसेज हैं जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं। और इसके बारे में तो हम जो टेम्परेरी एक्शन है या फिर जो परमानेंट एक्शन है इसके बारे में तो हम बात कर ही चुके हैं पहले भी, प्रेजेंट जो सिंपल है जब अपने पढ़ रहे थे। तो ये सब इसके रूल्स थे। आशा करता हूं आपको ये सब समझ में आ गए होंगे। Thanks for watching this video.